हाई वर्यों बल्कुम सेटी बाई सुपरगाइब मेरा नाम है अकाश्यों तब फाइनल युबे बहुत बड़ी खुश ख़वरी है उस सभी बच्चों के लिए जो कि सीपेसी का एक्जाम देख है आये चाहे उक्वास 10 थे हैं चाहे 12 के हैं सीपेसी की रिजल्ट डेट जो है वो अनाउस हो चुकी है 10 थे जोनों की बहुत जल्दी आपको बताने वालों मैं जानता हूं कि लगभग 49 लाग बच्चे वेट कर रहे हैं 10 थे अपने रिजल्ट का लास्ट इर की बात करें तो 12 मही 23 का रिजल्ट आया था अपरेल के फर्स में आयागा या फिर 10 से 13 या 15 में के बीच में आयागा लेकिन अब जो है CBSC की तरफ से आ चुकी है खुच से रिजल्ट डेट अगर आप जाते हैं CBSC की वेबसाइट पर तो आपको या पर दिख जाएगा देखो यहां पर ना बताऊ हर जगह यह बात है कि बहुत जल्दी रिजल्ट आने वाला है तो पी टिकलेयर सून तो कई जगह वेबसाइट पर जो जो ऑफिशन वेबसाइट होती है जो न्यूज की वेबसाइट होती है आप लिखावा है कि नो न्यूज अबाउट रिजल्ट यहाड लेकिन अभी जो है अभी तुरंट में अपडेट आया वो यह अपडेट यह है कि अगर आप जाते हैं किसकी वेबसाइट पर cbscresults.nick.in बहुत ध्यान से सुनिएगा यह वेबसाइट वही है जिस पर आप अपना examination का result चेक करते हैं जब आप इस पर जाएगे तो यहाँ पर यह message जो है clearly visible है कि cbsc board results for class 10th and 20th are likely to be declared after 20th May 2024 एक message ज आपको पता चलने वाला है सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ 20 मई 2024 के बाद में आएगा इसका मतलब एक ऐसा examination NEET का exam और आपका CUET का examination इसके बाद मतलब CUET के major examination जो है वो खतम हो जाएंगे फिर तो online वाले बचेंगे तो यह major examination खतम होने के बाद 20 मई 2024 को आपका आपका result देखने के लिए मिलेगा अब धीरे धीरे website जो है update होने लगी है यह देखे यहाँ पर यह इंदुस्तान टाइम ने update कर दिया है यह इस पर दी लेटेस अपडेट आऊँजी cbscx.nick.in यह आ रहा है कि 10th and 12th का result है वो 20 मई 2024 के बाद आएगा तो I hope कि बहुत सारी confusions अब clear हो गए होगी अब अच्छे से CUET exam तयार करो इस चैनल को subscribe कर लो क्योंकि CUET exam की classes जो है यहाँ पर लगातार हो रही है and you can have our test series also link you can find in description video pen comment thank you guys